कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। गाइस आज जो मुकाबला खेला जाएगा G T V S S R H के बीच में, आईपीएल का ये एक बहुत रोमांचक मुकाबला है। srh की टीम इतिहास रच के आ रही है, ठीक है, फुल फॉर्म में पूरे srh के खिलाड़ी हैं। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैच कहाँ पे खेला जाएगा, कौन से खिलाड़ी आप लोगों को पिक करके चलना है। पिछले पाँच छः वीडियो से अपनी प्रिडिक्शन कमाल की जा रही है। जिन जिन खिलाड़ियों को मैं बोल रहा हूँ ना, वो मतलब लग रहा है डंके की चोट पे परफॉर्मेंस करके देने ही वाले हैं। मज़ा आ रहा है भाई प्रिडिक्शन करके। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो बस चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, देखने के बाद ही कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोगों को पसंद आएगा तभी करना, कोई जोर ज़बरदस्ती है नहीं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटा सा काम कर देना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, ठीक है, ज्वाइन कर लेना। लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से Cric2580 आप चाहो तो लिख करके सर्च करके भी आ सकते हो। आना तो चार नवंबर का पिन मैसेज होगा, ज़रूर चेक कर लेना, क्योंकि मेरे नाम से काफ़ी ज़्यादा लोगों ने ना फेक चैनल वगैरह क्रिएट किया हुआ है, तो इसी से कह रहा हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्लेइंग इलेवन और रिसेंट फॉर्म हम लोग जानेंगे, ठीक है। ये चीज़ जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो लोग मेरे साथ पुराने उनको मालूम है हम लोग जितने काम करते हैं सारे काम लॉजिकल वाइज ही करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जीटी की तरफ से बात करते हैं, कैप्टन शुभमन गिल के साथ वृद्धिमान साहा ओपन करेंगे। शुभमन गिल पिछले मैच में कुछ खासा नहीं किए थे, वैसे बहुत बड़े खिलाड़ी हैं, आईपीएल में तो कह सकता हूँ बहुत बड़े खिलाड़ी हैं। पिछले साल ऑरेंज कैप इन्होंने ही उठाई थी। रिसेंट फॉर्म देखिएगा, काबिल तारीफ है, तो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी मैं अभी से कह दूंगा आप अपनी स्मॉल लीग की टीम में रख सकते हो। खैर ग्रैंड लीग में चाहो तो इनको एक बार ड्रॉप करके जरूर देख लेना। वृद्धिमान साहा ये हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं, चलेंगे तो बहुत लंबा चलेंगे, अदरवाइज कुछ नहीं करेंगे। तो हालिया फॉर्म आप इनका देखोगे तो एक यहाँ पे चौवन और एक यहाँ पे इक्यासी, दो अर्धशतक है, बाकी सब ट्वेंटीज थर्टीज़ के बीच में ही आप लोग इनका स्कोर मान के चल सकते हो। बाबा साई सुदर्शन, इन्होंने गजब की कंसिस्टेंसी दिखाई हुई है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, इनका हालिया फॉर्म लाजवाब है, ठीक है। विजय शंकर बारह छः पिछले दो मैचों में किए हैं। उससे पहले आईपीएल से पहले इनका फॉर्म ठीक ठाक था, एवरेज सा फॉर्म था, इन्होंने परफॉर्मेंस किया था। डेविड मिलर हर साल कहता हूं मैं इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, और अगर टॉप ऑर्डर बिखरता है ना तो ये और भी मस्ट पिक वाले खिलाड़ी रहने वाले हैं। अजमतुल्ला उमरज़ाई अब बैटिंग क्रम का धीरे धीरे नीचे जा रहा है, ठीक है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। उभरते हुए अफगानिस्तान टीम के ऑलराउंडर हैं, इनका फॉर्म आईपीएल से पहले बहुत ज़बरदस्त है। आईपीएल में भी इन्होंने परफॉर्मेंस किया है, खैर दो ही मैच खेले हैं जहां पे दो विकेट इन्होंने पहले मैच में निकाला था, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। राहुल तेवतिया टॉप ऑर्डर अगर कोलैप्स करे तो आप अपने टीम में इनको चाहो तो ले सकते हो, क्योंकि हालिया फॉर्म में देख पा रहा हूँ यहाँ से अच्छा है इनका। लेकिन वही बात है कि बैटिंग क्रम नीचे है, तो जब टॉप ऑर्डर को ड्रॉप करना तो ऐसे सिचुएशन में आप इनको टीम में रख सकते हो। राशिद करामाती खान पिछले मैच में दो विकेट निकाले तो उससे पहले कोई विकेट नहीं निकाले थे, लेकिन इनका क्या है भाई कि इनको किसी भी इनिंग में आपको तो रखना ही है सेफ्टी पर्पज से, क्योंकि ये बैटिंग बॉलिंग दोनों बढ़िया करते हैं। उमेश यादव, इनका बात करते हैं तो ये खिलाड़ी मतलब <laughs> दो विकेट निकाले थे, उससे पहले उसके बाद दस रनों का स्कोर किए थे, विकेट नहीं निकाल पाए थे। स्पेंसर जॉनसन हालिया फॉर्म गजब का, एक विकेट दो विकेट कंटिन्यूसली इन्होंने निकाला है, और फर्स्ट इनिंग के बॉल में आप अपने टीम में इनको ज़रूर जगह देना।
साई किशोर की बात करते हैं, तीन ओवर की बॉलिंग में इनको एक विकेट मिला था, उतना बेहतर इनका फॉर्म नहीं है, ठीक है। बाकी यही कुछ इनकी प्लेइंग इलेवन हो सकती है, आप लोग चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। दूसरी जो कि srh की टीम है, ट्रेविस हेड के साथ मयंक अग्रवाल ओपन करेंगे। मुझको समझ नहीं आ रहा यार, बहती गंगा में सभी ने हाथ धोया था अगेंस्ट एमआई, मयंक अग्रवाल कैसे फ्लॉप हो गए थे। ट्रेविस हेड गजब का फॉर्म है, कहते हैं ना एक नीली जर्सी प्लस उसमें इंडियंस नेम आ जाता है तो इनको मतलब जो होता है ना, सांड को लाल कपड़ा दिखा दो वो भड़क जाता है। वैसे ट्रेविस हेड को मुंबई इंडियंस मतलब ब्लू कपड़ा और एक इंडियंस नाम सुना दो पागल हो जाते हैं, मारते हैं, बहुत गजब मारते हैं। उन्नीस नवंबर याद आ गया था जो कि इन्होंने वर्ल्ड कप में किया था। मयंक अग्रवाल ग्यारह के स्कोर किए थे, उससे पहले इनका फॉर्म ठीक ठाक है। अभिषेक शर्मा शर्मा ने भी गजब का तोड़ा था, तिरसठ इन्होंने भी किया था। अब देखो अभिषेक शर्मा का फॉर्म भी बहुत ज़बरदस्त था, मैंने कहा था ना srh का पिछला मैच हुआ था तो अभिषेक शर्मा को ट्राई करना, क्योंकि उससे पहले का फॉर्म देखो सतहत्तर रन जीरो विकेट, तेईस रन एक विकेट, तिरपन रन एक विकेट, एक सौ बारह रन, बयासी रन, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी एक सौ बारह अगेन, तो ये इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है और डोमेस्टिकली इन्होंने काफ़ी बॉलिंग भी की हुई है। अब तो काफ़ी ज़्यादा लोग इनके पीछे जाएंगे, लेकिन जब कोई नहीं ले रहा था तब भी मैंने कहा था कि आप इस खिलाड़ी को ज़रूर ट्राई करना। तो यही सब यूनिक प्रिडिक्शन होती है मेरे चैनल पे। एडन मार्करम बयालीस नॉट आउट किए थे, उससे पहले अट्ठारह पच्चीस एक रन एक विकेट, तेरह रन एक विकेट, तो इनका भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, ठीक है। हेनरिच क्लासन भाई ये तो मतलब लग रहा है किसी और ग्रह से आए, पिछले दो सालों से मैं इनको देख रहा हूँ, फ्लॉप ही नहीं हो रहा है बंदा, क्या पारी खेल रहा है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, कैप्टनसी इनको दे सकते हो आप लोग चाहो तो। भले बैटिंग क्रम नीचे है यार, बीस गेंदें भी मिल गई हैं खेलने के लिए तो काफ़ी इनके लिए। अब्दुल समाद टॉप ऑर्डर अगर बिखरता है तभी ये इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज इनको ड्रॉप करके चलना, ठीक है। शहबाज अहमद की बात करते हैं, एक विकेट आप इनसे एक्सपेक्ट कर सकते हो, बैटिंग आएगी तो बैट भी चला सकते हैं। पैट कमिंस पिछले मैच में दो विकेट निकाले, टीम के कैप्टन है, एक विकेट दो विकेट आप इनसे एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। जयदेव उनादकट को भी दो विकेट मिला था, इनकंसिस्टेंसी रहती है, कभी निकालेंगे तो चार विकेट भी निकाल देते हैं, नहीं निकालेंगे तो बिल्कुल नहीं निकालेंगे। भुवनेश्वर कुमार कोई विकेट नहीं मिला था, लेकिन देखो भुवनेश्वर कुमार आईपीएल के दो मैच खेले हैं, फॉर्म नहीं है, लेकिन उससे पहले आप इनका फॉर्म देखो, दो विकेट तीन विकेट एक विकेट पांच विकेट, हर मैच में विकेट निकाल के आ रहे हैं डोमेस्टिकली, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। मयंक मार्कंडे पिछले मैच में कोई विकेट नहीं निकाले, उससे पहले दो विकेट निकाले, इनका भी फॉर्म अच्छा है। देखो मयंक मार्कंडे को यहीं पे बोल रहा हूँ, आप मेरे वर्ड मार्क कर लेना, ग्रैंड लीग में आप इनको ज़रूर ट्राई करना, सेकेंड इनिंग में इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अब इनके तरफ से जो भी खिलाड़ी बेंच पे आप चाहो तो उनका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, जैसे राहुल त्रिपाठी हो गए, आएंगे तो इंपॉर्टेंट है, मार्को जॉनसन आएंगे तो इंपॉर्टेंट है, और कोई भी इंपैक्ट इसमें से होता है खिलाड़ी दूसरी टीम की तरफ से Kane Williamson, Joshua Little, Mohit Sharma, सबका रिकॉर्ड ए टू जेड यहाँ पे रिसेंट फॉर्म लिखा हुआ है, विनेंदु हसरंगा का फॉर्म लिखा हुआ है, अनमोल प्रीत सिंह अगर आते हैं तो डिफरेंशियल हो सकते हैं, ठीक है, तो आप इनका ध्यान देना। उपेंद्र यादव सब डोमेस्टिकली खिलाड़ी हैं, कोई नहीं जानेगा इन लोगों के बारे में, मैंने सबका रिसेंट फॉर्म यहाँ पे लिखा हुआ है, आप लोग चाहो तो देख सकते हो। अच्छा बात करते हैं मैच की, तो मैच नंबर बारह है जो कि इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस साढ़े तीन बजे आप लोगों को सैटरडे के दिन नरेंद्र दामोदर दास मोदी स्टेडियम अहमदाबाद, जो कि जीटी का होम ग्राउंड रहने वाला है, ठीक है।
Pitch report batting paradise wicket है, जो फास्ट गति के बॉलर्स होते हैं इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। देखो बारिश के चांस दिखाई जा रहे हैं, लेकिन अभी इंडिया में वैसे रेनी सीजन तो चल नहीं रहा है, समर सीजन स्टार्ट हुआ है तो बारिश होनी नहीं चाहिए, ठीक है। एक सौ छियासी औसतन स्कोर यहाँ पे है भाई, आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो बैटिंग करने के लिए बहुत अच्छी विकेट रहने वाली है। बारह टोटल विकेट पिछले पाँच मैचों में गिरे हैं, जहाँ पे दस विकेट तो लगभग अस्सी परसेंट विकेट तो पेसर्स ने ही निकाला है, बाकी मात्र दो विकेट स्पिनर्स के खाते में गए हैं। वेन्यू के हिसाब से बात किया जाए कुछ टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी की, तो शुभमन गिल पाँच मैच में अठहत्तर औसतन रन करते हैं भाई, इंपॉर्टेंट है भाई कैप्टेंसी वाइस कैप्टेंसी वाले खिलाड़ी। हेनरिच क्लासन एक मैच औसतन चौंसठ रन, साई सुदर्शन पाँच मैच औसतन पचास रन, इंपॉर्टेंट है भाई साई सुदर्शन। मोहित शर्मा पाँच मैच में तीन दशमलव छः विकेट औसतन इस ग्राउंड पे निकालते हैं, ये खेलेंगे तो इनका ख्याल रखना। पैट कमिंस दो मैच में दो दशमलव पाँच विकेट, अजमतुल्ला उमरजाई एक मैच में दो विकेट, जो कि पहले मैच में ही निकाले थे, एवरेज विकेट है इनका। अब इस ग्राउंड पे अगर बात किया जाए कुछ मैचेस की, तो देखो जी टी एम आई का मैच खेला गया था, जहां पे जीटी की टीम एक सौ अड़सठ छः विकेट के नुकसान पे बनाई थी। जवाब में एमआई की टीम चेज नहीं कर पाई थी, क्लोज आई थी लेकिन चेज नहीं कर पाई थी। तेरह विकेट यहाँ पे पेसर्स ने निकाला था, मात्र दो विकेट स्पिनर्स को मिल पाया था। जीटी दो सौ चौदह चार विकेट के नुकसान पे एक सौ इकहत्तर सीएसके की टीम बना पाई थी। छः विकेट पेसर्स, तीन विकेट मात्र स्पिनर्स। यहाँ पे दो सौ तैंतीस, यहाँ पे जवाब में एक सौ इकहत्तर चेज करने वाली टीम एमआई ने बनाया। यहाँ पे एक सौ अट्ठासी, यहाँ पे एक सौ चौवन। ज़्यादातर विकेट पेसर्स को ही आप लोगों को देखने को मिल रहा है। नाइन्टी परसेंट जो विकेट होते हैं फास्ट गति के गेंदबाज निकालते हैं। स्कोरिंग देखो दो सौ, दो सौ, एक सौ नब्बे के करीब, बहुत अच्छा ये ग्राउंड है। आप कम से कम वन नाइन्टी तो यहाँ पे एक्सपेक्ट करके चल ही सकते हो, ठीक है। ये जो ग्राउंड है ना, बहुत रन यहाँ पे बरसते हैं। ये वाला जो मैच खेला गया था जी टी एम आई इसी ग्राउंड पे खेले गए थे, तो अच्छा स्कोरिंग यहाँ पे भी हुआ था। अब बात करते हैं, ये जब दोनों टीम आपस में खेलती है तो कुछ टॉप खिलाड़ी, ठीक है, जो अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। अभिषेक शर्मा जीटी का जीटी के अगेंस्ट तीन मैच में एक सौ बारह रन है, पैंसठ हाईएस्ट है और फॉर्म भी इनका गजब का है, तो आप अपनी टीम में ज़रूर ट्राई करना। एडन मार्करम तीन मैच में अठहत्तर रन, छप्पन हाईएस्ट है। अब देखो तीन मैच में अठहत्तर रन है, छप्पन एक ही मैच में कर दिए हैं, बाकी के दो मैच में कितना किए होंगे आप ही सोच सकते हो, बीस से पच्चीस रन, ठीक है। हेनरिच क्लासन एक मैच में चौंसठ रन, चौंसठ इनका हाईएस्ट स्कोर है। साई सुदर्शन दो मैच में अंठावन रन, सैंतालीस एक ही मैच में कर गए थे। शुभमन गिल बारह मैच में तीन सौ बासठ रन और एक सौ एक तो एक ही मैच में कर गए थे, बाकी ग्यारह मैच में इन्होंने कितना किया है, दो सौ इकसठ रन, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना। भुवनेश्वर कुमार तीन मैच में सात विकेट, आज ये इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, आज इनका ध्यान रखना। और अगर उमरान मलिक खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट ये भी रहने वाले हैं। दो मैच में मात्र छः विकेट। मोहित शर्मा बारह में अट्ठारह विकेट, मोहित शर्मा का ध्यान रखना। आ, देखो प्लेयर्स बैटल की बात करते हैं, शुभमन गिल ओपन में बैटिंग करना आएंगे, ओपन में बॉलिंग करेंगे भुवनेश्वर कुमार। अड़तीस बॉल में चालीस रन दिए हैं और दो बार आउट किए हैं, तो इनका ध्यान रखना। खैर उमरान मलिक ग्यारह बॉल में इक्कीस रन दिए हैं, एक बार आउट किए हैं, लेकिन उमरान मलिक को मारते भी हैं। तो शुभमन गिल भुवनेश्वर कुमार वाला बैटल आप लोगों को ओपनिंग में देखने को मिल जाएगा। और मैं कहूँगा शुभमन गिल को ग्रैंड लीग की टीम में ड्रॉप जरूर करना, भुवनेश्वर कुमार को एक टीम में कैप्टन बना देना। वृद्धमान शाह, इनको भी भुवनेश्वर ने फांसा है, एक बार भुवनेश्वर ने इनको भी आउट किया है। साई सुदर्शन नटराजन से एक बार फंसे हैं, मार्को जॉनसन से एक बार फंसे हैं। तो टॉप ऑर्डर ज़्यादा मैटर करता है प्लेयर्स बैटल में। बाकी जो कि दूसरी टीम है, अब इनके तरफ से कुछ देख लेते हैं। अब्दुल समाद देखिएगा, मोहित शर्मा ने इनको एक बार आउट किया हुआ है, हेनरिच क्लासन लिटिल ने एक बार आउट किया है, राशिद खान ने एक बार आउट किया है, लेकिन मारते भी हैं यार, सबको मारा इन्होंने। उसके बाद अभिषेक शर्मा को एक बार साई किशोर ने आउट किया है, खान साहब ने भी एक बार आउट किया, लेकिन खान साहब को यार तोड़ रहे हैं ये लोग, तो बहुत रेडार में ले ले रहे हैं। यहाँ पे राहुल त्रिपाठी पंद्रह बॉल में सत्रह रन मारे, एक बार आउट भी किए हैं राशिद खान। राहुल तेवतिया आउट नहीं कर पाए। तो प्लेयर्स बैटल आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। पिछले साल जो मैचेस खेले गए थे इन दोनों टीमों के बीच में, उसमें कौन से खिलाड़ी परफॉर्मेंस किए थे उनका नाम लिखा है, आप चाहो तो यहाँ से स्क्रीनशॉट वगैरह लेना चाहो ले सकते हो। देखोगे शुभमन गिल एक सौ एक रन, एक सौ एक रन, यार जवान फिसल जा रही है। मोहित शर्मा चार विकेट, हेनरिच क्लासन दूसरे टीम की तरफ से चौंसठ रन, भुवनेश्वर सत्ताईस रन पाँच विकेट, ध्यान रखना भुवनेश्वर का। अभिषेक शर्मा पैंसठ रन, एडन मार्करम छप्पन रन, उमरान मलिक पाँच विकेट, ध्यान रखना उमरान मलिक अगर खेलेंगे, भुवनेश्वर इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं दोनों। इसी तरह देख सकते हो एक और मुकाबला था यहाँ पे, जहाँ पे केन विलियमसन के संतावन थे, अभिषेक शर्मा के बयालीस थे, भुवनेश्वर के देखो दो विकेट, ठीक है। भुवनेश्वर इंपॉर्टेंट है आज के मैच में, मार्क कर लो। और भुवनेश्वर का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, चलने की पॉसिबिलिटी भी अच्छी खासी है। बाकी आप भुवनेश्वर के हाथ में वो कि क्या गुल खिलाते हैं। बाकी जो प्रिडिक्शन बैठ रही है वो कह रही है कि भुवनेश्वर आज के मैच में इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। चलो देखते हैं क्या कुछ टीम बनकर रेडी हो रही है। तो ये जो टीम है स्मॉल लीग की टीम है और ग्रैंड लीग के कुछ खिलाड़ी भी मैंने आपको वीडियो में बताए हैं। बाकी चलो यहाँ से हम लोग स्मॉल लीग की टीम डिस्कस करते हैं। यहाँ भी मैं आपको खिलाड़ियों को बता दूंगा। हेनरिच क्लासन मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं, ज़्यादा सोचना नहीं है, कैप्टनसी वाइज कैप्टनसी दे सकते हो। दोनों मैच में गजब का परफॉर्मेंस है। वृद्धमान साहा को लोग ले जा रहे हैं, लेकिन हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं। ट्वेंटीज थर्टीज आप चाहो तो इनसे एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। लगभग एक विकेट का पॉइंट ही आपको प्रोवाइड करा सकते हैं, ज़्यादा इनसे उम्मीद है नहीं मुझे। बैटिंग सेक्शन में ट्रेविस हेड इंपॉर्टेंट है, शुभमन गिल इंपॉर्टेंट है, अभिषेक शर्मा गजब के फॉर्म में इंपॉर्टेंट है, साई सुदर्शन इंपॉर्टेंट है। यहाँ तक कि स्मॉल लीग में तो ये चारों इंपॉर्टेंट है। साई सुदर्शन आप लोगों को प्लेइंग इलेवन में नहीं दिखेंगे, लेकिन हो सकता है ये आप लोगों को इंपैक्ट खिलाड़ी आते हुए दिख जाए सेकेंड इनिंग में, ठीक है। अगर फर्स्ट इनिंग जीटी की टीम बैट करेगी तो ये आप लोगों को दिख जाएंगे। बाकी मयंक अग्रवाल का विकल्प है, लोग कम ट्राई कर रहे हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई करना। और जीटी की तरफ से डेविड मिलर, अगर आपको लगता है कि टॉप ऑर्डर बिखरेगा, क्योंकि सामने भुवनेश्वर आज कुछ कमाल कर सकते हैं, तो जीटी की तरफ से अगर लगता है टॉप ऑर्डर बिखरेगा तो डेविड मिलर को ट्राई कर लेना। ऑलराउंडर सेक्शन से एडन मार्करम वैसे बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, लेकिन कर सकते हैं तो इंपॉर्टेंट है। अजमतुल्ला उमरजाई, ये दोनों मुझको इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, दोनों को मैंने टीम में लिया हुआ है स्मॉल लीग के नज़रिए से। और यहाँ पे कोई अच्छा में है नहीं, ठीक है। हाँ, बॉलिंग सेक्शन से पैट कमिंस इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, दो विकेट तो आप इनसे एक्सपेक्ट कर ही सकते हो। बाकी राशिद खान मस्ट पिक वाले खिलाड़ी, मोहित शर्मा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। अब देखो जो ग्यारहवां खिलाड़ी है ना मेरा, स्पेंसर जॉनसन, अगर जीटी की टीम फर्स्ट बॉल करे तो आप इनके साथ जा सकते हो। नटराजन अगर एसआरएच की टीम फर्स्ट बॉल करे और ये खेलें तो आप इनके साथ जा सकते हो। लेकिन मैं कुछ अलग करते हुए भुवनेश्वर कुमार को अपने टीम में ट्राई कर रहा हूँ। क्यों ट्राई कर रहा हूँ वीडियो में मैंने बताया हुआ है, तो जो लोग वीडियो देखे होंगे समझ रहे होंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं मेरे कैप्टन रहने वाले हैं हेनरिच क्लासन, इनके साथ मैं कोई यहाँ पे कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता हूँ। वाइस कैप्टनसी मैंने अजमतुल्ला उमरजाई को दी हुई है, ठीक है। यहाँ पे टीम का प्रीव्यू देखिएगा, जहाँ पे captaincy Heinrich Klaasen, vice captaincy Azmatullah Omarzai, क्योंकि ये चार ओवर की बॉलिंग प्लस टॉप फोर फाइव में बैटिंग करेंगे। ट्रेविस हेड का विकल्प है, अभिषेक शर्मा का विकल्प है, शुभमन गिल, साई सुदर्शन, ये चारों को आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन बना के देख सकते हो। एडन मार्करम को भी देख सकते हो, खान साहब यहाँ पे आप इनको ट्राई करके चल सकते हो। ग्रैंड लीग में भुवी को आप लोग ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। और ग्रैंड लीग में जब भुवी को आप लोग ट्राई करना तो टॉप ऑर्डर ना जीटी का आप लोग ड्रॉप ज़रूर कर देना। बाकी आफ्टर टॉस जो भी मेरी फाइनल टीम होगी, और अगर वीडियो पे अच्छा रिस्पांस होगा तो आप लोगों की डिमांड पे ग्रैंड लीग की वीडियो भी बना दी जाएगी। तो Cric2580 लिख करके सर्च करके आ सकते हो। आना तो चार नवंबर का पिन मैसेज होगा, और ये ज़रूर चेक कर लेना, ठीक है। बाकी देखो Choice 11 की एप्लीकेशन, अगर आप लोग इस पर खेलते हो तो अच्छी बात है, नहीं खेलते हो तो साइन अप कर सकती हो। एक हज़ार से ज़्यादा लोग सिर्फ अपने Cric11 Prediction फैमिली से खेलते हैं। Cric2580 Refferal code लगा देना। बाकी कमेंट करके बताओ आपको वीडियो कैसी लगी, और उम्मीद है कि वीडियो देखो सब चीज़ मैं लॉजिकल बताता हूँ। टेन के सब्सक्राइबर जल्दी से आप लोग करवा दो, ठीक है। छोटा आप लोगों को अभी चैनल दिख रहा होगा, लेकिन जो लोग मेरी वीडियो अच्छे से समझोगे उन लोगों को मालूम होगी कितनी अव्वल दर्जे की प्रिडिक्शन अपने चैनल पर दी जाती है। बाकी मिलते हैं और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक।